नमस्कार मरित्यसकुमार आज हम देखने के लिए हैं एस डियाई 450 NG जो कि इसका फोर विल ड्राइव वाला विरेंट है और यहां एक 15 hp का ट्रेक्टर है और इस ट्रेक्टर में क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं आगे वीडियो में उसको देखेंगे तो चलिए आगे ट्रेक्टरों से हटके इसमें यह हूट दिया हुआ है आपको बता दें कि एस हैवी मश्रीन जैसे की क्रेन यह सभी चीज़ों को बनाता है तो उन सभी कच्छाप यहां पर आपको इसके रूप में भी देखने को मिल जाएगा और यहां इसका फ्रंट व्यू और राइट स इसके इंजन से इसमें एसका त्री सिलेंडर नेचरल इस्परेटर इंजन दिया हुआ है जो कि बोश के इनलाइन फिल्पम के साथ में आता है और आप यह इंजन हैट को देख सकते हैं इसे अलग-अलग डिजाइन किया हुआ है जो कि कभी इंजन में कुछ सेटिंग अगर सेटर 45 hp का पार 2000 इंजन रिप्यम पर और लगभग 185 निट्रमीटर का टॉर्क प्रोडूस करता है जो कि 45 hp के हिसाब से सही दिया हुआ है और इस ट्रेक्टर के फॉर वील वाले वेरेंट में आप 11 तक के कल्टिवीटर को भी चला पाएंगे बात कर इसके इस के लिए सेप्रेटर कंटिनर दरें से फायदा हो जाता है कि इसके अंदर डश पार्टिकल जल्दी से नहीं आते हैं जिस वज़या से पाइप अगेर में कभी बी करट नहीं होते हैं और जो आपका इस्टेरिंग का परफॉरमेंस से लंबे समय तक बहुत बहुता देखने क को मिलते रहता है और इसके फ्रन्ट मेरट आधे करने क्लें जो प्रॉबलर शाप्तार उसको कुछी सिस तरह से और यहाँ से आप Πूरा इसके नीचे करने को देख सकते हैं आप तरह से डिजाइन हुआ है इसमें निया जोकि पुरी तरह से वॉटर स्टिय। डिजाइन किया हुआ है है और कुछ इस तरह से डिजाइन है कि अगर जब आप इसको टर्न करते हैं बढ़ जाता है और इस त्रेटर से आप पड़लीं को काम को बढ़ा असानी से कर पाएंगे और इसमें मिट्टी वगरे बिल्कुल भी नहीं फासेगा और यह जो एक साल है यह करारो कमपनी का दिया हुआ है इसके फ्रंट में नौ पांच बीस के टार देखने को मिल जाएगा और यहां से आप नट बोल्स को देख सकते हैं इसका जूरीम है कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है यहां से आप मॉडल ने मैक्जिमम पीटियो पावर 31 किलोवाट का बताया हुआ है और यह सेपसी को देख सकते हैं जो कि 265 ग्राम पर किलोवाट आवर है इस ट्रेक्टर में आपको कंपनी की तरफ से दो साल की इस टिनर वारेंटी मिल जाती है और दो साल के अंदर आपको इसमें नो सर्विस फ्री दिया गया है उसके लावा जो फर्स सर्विसिंग है वो आपको 50 घंटे के बाद में कराना होगा उसके पस्याद 250 घंटे का सर्विस इंटरवल इसमें मिल जाता है आप में से किनी किसान भाईयों के पास यह वाला ट्रेक्टर पहले लेफ्ट व्यू कुछ इस तरह से है यहाँ पर प्लावल मिल जाएगा इसको आप यहीं से अन अफ कर पाएंगे और इसमें कुछ इतना फेंडर गेप देखने को मिल जाता है और वाइप्रेशन कंट्रोल राट भी दिया हुआ है यह सर्विस इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते ह और इसमें कंपनी फीटेड डबल ऑग्स रिवाल देहने को मिल जाएगा जो की क्यो आर्सी कर्पर के साथ में आता है और इसको अपरेट करने के लिए जो लीवर है यहाँ पर मिल जाता है और यह कस्टूमर के नंबर भी मिल जाएगा इसमें इन बोर्ड डिदक्शन टेक् किया हुआ है जैसा कि आप लेट साइट काम को भी देख सकते हैं और इसमें थ्री पॉइंट सेंसिंग के साथ में आटमेटी डेट ड्राफ कंट्रोल सेंसर मिल जाएगा मल्टीपल होस के साथ में हीचिंग पॉइंट मिल जाता है जो की एड़ेस्टेबर है आप इसके हाइ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूद बता है और यह देख पा रहे होंगे इसके सब जो पाइपलाइन है यह कुछ इस तरह से अटेच किया हुआ है और आपको बता दें कि यह नॉनमल प्रकार के हैं यह रोपीस वाला नहीं है इसी तरह से फोर वील ड्राइव वाले ट्रेक् किया हुआ है और यहां पर आपको इसके अउसरी वालो को एक्टिवेट और डिक्टिवेट करने के लिए नॉम बिल जाता है और यहीं से आप इसके ड्रॉप रेट को कम ज्यादा भी कर पाएंगे और जो सीट है इसको इस लिएर की मदद से आगे पीछे कर सकते हैं इसको सब्सक्राइब के साथ में आता है जो कि खेत में ट्रेक्टर चलाते समय काफी सुझा जाना को जाते हैं और इसका मीटर कंसल कुछ इस प्रकार से इसमें सभी इंडिकेशन आपको एनलोग प्रकार में मिल जाता है और यहां फ्रोटल लिवर इंडिकेटर्स होन का बटन चा इसाइड में फाइबर का टूलबॉक्स मिल जाता है यहां सामने के बाइंडिकेशन आता हैं और सामने के साथ में आता हैं प्लिचेन पर प्रकार से मिल जा ट्रेक्टर का टोटल लेंज है 340 mm और 740 mm का वीट से देखने को मिल जाएगा और ट्रेक्टर का टोटल वेट 2170 kg का दिया हुआ है और इसमें 370 mm का ground clearance मिल जाएगा और इसके जो brake plates है ये बाहर में लगाया हुए हैं और इसमें oily marks, discovery या फिर dry type के brakes का option मिल जाता है कोई से भी purchase कर सकते हैं, इसमें 2.51 से 31.91 km पर आवर का maximum forward speed और 3.51 से 13.87 km पर आवर का reverse speed मिल जाता है इसमें 57 लीटर का metal का diesel tank दिया हुआ है जो कि आता है दो diesel filter और एक water separator के साथ में, इसके front में आपको bumper देखने को मिल जाता है और इसमें tow point भी दिया हुए है और ये काफी अच्छा heavy duty इसमें metal यूज किया हुआ है और 4-wheel वाले ट्रेक्टरों में आपको front में weight लगा कर चलना चाहिए इससे जो traction है काफी सहीं मिलता है लेकिन इस बात कभी दिहार रखे कि इसमें आपको जरूरत से ज्यादा weight नहीं देना चाहिए क्योंकि 4-wheel जाले XL होते है उसका भी कुछ limitation ह होता है और इसमें steering और हाइड्रोलिक लिए सेपरेट सेपरेट पंप दिखने को मिल जाएगा और यह हाइड्रोलिक के लिए आया हुआ pipeline जो कि हाइड्रोलिक और से काम करता है और यह जो पंप है यह गेर के माध्यम से operate होते हैं और यहाँ पर आप यह थर्मो इस्टेट व है इसमें कुलेंट रिजर वायर के साथ कुलेंट कुलेंट देखने को मिल जाएगा और यह रिडिटर का डिजाइन कुछ इस तरह से है और इसमें एयर का सर्कूरेशन काफी अच्छे तरीके से हो पाता है राइट साट से पूर इंजिन के डिजाइन को देख पा रहे है अगर आपके मन में स्टेक्टर से और कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ तकते हैं उसके जवाब देने का पूरा कोशिश करेंगे तो चलिए आते हैं अगले वीडियो साथ तब तक लिए नमस्कार